चलो भाई, बात करते हैं आज के एपिसोड के बारे में। सलमान सर की डांट के बाद से थोड़ा बहुत परिवर्तन नज़र आ रहा है। कुछ लोग शो में थोड़े ज़्यादा इन्वॉल्व दिख रहे हैं तो वहीं कुछ लोग बिल्कुल ही गायब हैं। आज के एपिसोड में तो मतलब सारा और बग्गा जी वाकई में जेल में ही है ना? क्योंकि हमें तो वो नज़र ही नहीं आया। वो लास्ट वाले टाइम पे नज़र आए और एक बार बीच में नज़र आए थे, जब सारा ये बोल रही थी कि मैं इन लोगों को खाना नहीं दूंगी। फिर बग्गा जी कह रहे थे नहीं नहीं हम बेसिक तो दे देंगे, लग्जरी नहीं देंगे। तो अविनाश जेल के अंदर था तो पूरे टाइम हमारे पास जेल की ही फुटेज थी। ऐसा लग रहा था ना पूरे घर में कि कोई दूसरी स्पेस ही नहीं, कोई दूसरा जगह ही नहीं है। आज अविनाश जब जेल से बाहर हो चुका है, आज नहीं पिछले तीन दिनों से, तो हमें जेल देखने को ही नहीं मिली है। यानी कि सारा और बग्गा जी का कंटेंट ज़ीरो के बराबर है, क्योंकि वो लोग आराम से खाना दे दे रहे हैं, और जब खाना दे दे रहे हैं तो फिर मुद्दा किस बात पे बनेगा? तो मुद्दा बनने का तो कोई चांस ही नहीं है। तो इसका ये मतलब बड़ा क्लियर हो गया कि जो जेल के अंदर रहेगा वो अगर खाना आराम से दे देता है तो उसका कंटेंट ज़ीरो हो जाएगा, वो बंदा नज़र ही नहीं आएगा शो में। ये तो अलग बात है कि बग्गा और सारा दोनों कम नज़र आते थे पहले भी, लेकिन इसका मतलब कोई भी अगर जेल के अंदर जाता है, अगर उसने खाना प्रॉपरली दे दिया तो कोई भी मुद्दा नहीं बनने वाला है, क्योंकि उनका जो पॉइंट है वही वो जेल के अंदर यही कर सकते हैं, वो खाने पे ही डिपेंडेंट है। अविनाश अगर जेल के अंदर बराबर खाना दे देता तो वो इतना शाइन नहीं कर रहा होता जितना कि आज वो कर रहा है। हालांकि उसको बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी मिला है ये सब कुछ करने के लिए, और सलमान सर की डांट के बाद आज एक अलग अविनाश हमें नज़र आया है। आज जो अविनाश था वो दूसरों को टीज़ कर रहा था और वो दूसरों को परेशान कर रहा था और ख़ुद परेशान नहीं हो रहा था, खुद गुस्से में नहीं आ रहा था, वो प्यार से टीज़ कर रहा था। आज अविनाश ने ये वाला रूप पकड़ा हुआ था। अच्छा, ये लास्ट वाली जो फाइट आपने देखी है, ये क्या वाकई में आपको लगता है कि यहाँ पे विवियन आ, कुछ नहीं कर रहा था? क्योंकि जिस टीवी में हमने देखा है हमें ये नज़र आया है कि विवियन ही बर्तन धो रहा था और विवियन के बर्तन से ही आवाज़ आ रही थी। ऑब्वियस ही बात है कि रात के तुम दो बजे अगर बर्तन धोओगे, घर में बिल्कुल सन्नाटा पसरा होगा, तो उसमें थोड़ी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा तेज़ लगती है। लेकिन सारे के सारे घर वाले आके चढ़े किसके ऊपर हैं?
अविनाश के ऊपर, क्योंकि सभी के दिमाग में एक ही परसेप्शन है कि अविनाश गलत है, अविनाश गलत है। हालांकि ये जो चार चौकड़ी है इनकी, ईशा, एलिस और अविनाश और विवियन, ये कहीं ना कहीं एक इस तरीके से भी नज़र आए कि भैया ये चौकड़ी हैं, और आज एकदम प्रूफ हो गया कि ये चौकड़ी ही हैं, ये चारों साथ में ही हैं। क्योंकि जिस तरीके से ईशा और एलिस हंस रही थी किचन एरिया में खड़ी होके, वहाँ पे कहीं से भी ये नहीं फील हो रहा था कि वो थोड़ी सी कंसर्न है बाकी घर वालों के लिए, है ना। वो बिल्कुल भी कहीं से कंसर्न नहीं नज़र आ रही थी। बाद में ईशा जिस तरीके से जाके अरफीन को बता रही थी कि नहीं नहीं मैं तो ट्राई कर रही थी, नहीं नहीं मैं तो समझा रही थी। ईशा आप कहीं से भी कुछ समझा नहीं रही थी किसी को, आप भी मज़े ले रही थी, आप भी वहाँ खड़ी होके हंस ही रही थी, हमने ये देखा। लेकिन मुझे ये अजीब लगा कि विवियन से किसी ने बात नहीं करी। अविनाश ने इस बात को पकड़ा भी कि भाई एक बात है कि सारे आके मेरे ऊपर चढ़े हैं, लेकिन आपसे किसी ने बात करने की कोशिश नहीं की है। तो इसका मतलब है कि विवियन से कोई लड़ना नहीं चाहता है, भिड़ना नहीं चाहता है, उसके साथ अपनी इक्वेशन कोई ख़राब नहीं करना चाहता है। वहीं अविनाश के साथ अगर इक्वेशन किसी की ख़राब होती है तो कोई ज़्यादा फिक्र नहीं कर रहा है। ये चीज़ हमें देखने को मिली। चलिए शुरू से बात करते हैं कि आज सुबह सुबह पहले तो एक कलेश हुआ रजत और चाहत के बीच में। वो कलेश नहीं मैं कहूँगी, वो फन बेंटर चल रहा था जहाँ पे चाहत आती हैं और वो गुड नाइट बोलती हैं, इतने में रजत बाय करते हैं तो वो हाथ लात दोनों से बाय कर देते हैं और चाहत को बुरा लग जाता है। चाहत आके वास जो है वो मार देती हैं उनके पैर पे और उसके बाद जो इनकी कॉन्वर्जेशन होती है वहाँ पे रजत कहता है चलो मुझे एक मुद्दा मिल गया। रजत वहाँ पे मुद्दा आ, वो ऐसे ही फन में बोला उसने, हालांकि उसने मन में कहीं सोचा होगा कि मैं इसको सीरियस बनाऊंगा, लेकिन फिर उसको लगा कि नहीं चलो छोड़ो इसको मजाक में ही जाने दो। तो वहाँ पे ये हंस रहे थे अरफीन, चाहत और रजत, ये तीनों ही हंस रहे थे और इनको लगा कि चलो ये बात ख़त्म हो गई वहीं पे। लेकिन अगले दिन फिर सुबह होती है, सुबह होते के साथ ही रजत वापस से उस बात को लेके आता है और सभी के आगे कहता है कि इसने मुझे रात को मारा क्योंकि मैंने हाथ और लात दोनों से बाय कर दिया इस चक्कर में। और वहाँ पे भी चाहत को बुरा लग जाता है कि तूने ऐसा कैसे किया कि तू एक लड़की को लात दिखा रहा है, तू एक लड़की को लात दिखा रहा है। भाई चाहत हर बार ये कार्ड खेलना ज़रूरी नहीं होता है कि एक लड़की का कंटेनर नहीं तुम छू सकते, एक लड़की को लात। भाई ये देखो बेसिक चीज़ें होती हैं, ये लड़का लड़की दोनों के लिए होती हैं कि तुम लड़के को भी लात नहीं दिखा सकते, है ना, और लड़के के भी पर्सनल चीज़ को तुम नहीं छू सकते। तो ये लड़का लड़की दोनों के लिए होता है। लेकिन चाहत मुझे लगा कि यहाँ पे एक थोड़ा मुद्दा क्रिएट करने की कोशिश कर रही थी कि उसको लगा कि तुम लड़की को ऐसे लात नहीं दिखा सकते, जो मुझे लात दिखाएगा मैं उसके लात को तोड़ दूंगी। देखो कहीं ना कहीं आज के शो में ना चाहत ही चाहत नज़र आई है और भाई उसका कंटेंट लोगों को पसंद भी आ रहा है, बाहर वो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। एक घर में आ, <clears throat> ऐसी हवा चल रही थी जहाँ पे लोगों का ये कहना था कि वो ड्रामा कर रही है, वो एक्टिंग कर रही है।
वो एक कैरेक्टर में है। अच्छा, ये जो ड्रामा वाली चीज़ थी ये घर के अंदर तो थी, साथ साथ मेकर्स भी कहलवा रहे थे सलमान सर से कि ये एक्टिंग कर रही है, लेकिन मुझे वो एक्टिंग करती हुई नहीं नज़र आती है। वो ऐसी ही है, वो इतने ही प्यार से रहती है, वो इतनी ही शांत है और वो हमें चीज़ नज़र आती है। हाँ, वो पंगे लेती है, मैं ये नहीं कहूँगी कि वो पंगे बिल्कुल नहीं लेती है, वो छेड़ती है लोगों को और वो छोटी सी बात को थोड़ा बड़ा भी बनाती है। तो वहाँ जिस तरीके से रजत कह रहा था वो फन में ही कह रहा था, उसको बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चाहत को बुरा लग गई, बुरा लग गया वो बात। और चाहत ने ये भी कहा कि भाई मैं उसका पैर तोड़ दूंगी। वो तो रजत आजकल बड़े अच्छे मूड में नज़र आ रहा है, मतलब जिस तरीके से पहले उसका अग्रेशन दिखता था वो अग्रेशन थोड़ा कम हो के अब थोड़ा वो हंसता हुआ नज़र आता है। और इस वाले रजत को देख के हमें भी अच्छा लगता है कि अच्छा रजत हंसता भी है। तो वो सारी चीज़ें, उसके बाद चाहत अंदर जाती है और चाहत फिर रोने लगती है कि ये सारे मुझे मिलकर परेशान कर रहे हैं, एक लड़की को वो लात दिखा रहा है। भाई यहाँ लड़का लड़की वाला मैटर था ही नहीं, ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगी। अच्छा, विवियन के साथ भी चाहत का एक पंगा हुआ, क्योंकि आज ये चीज़ भी पता लगी है कि चाहत अनहाइजीनिक है। ईशा भी कह रही थी, एलिस भी कह रही थी, विवियन भी कह रहा था, अविनाश भी कह रहा था। तो ये चारों मिलके आज एक नैरेटिव सेट कर रहे थे। मैंने थोड़ा लाइव फीड में देखा था जहाँ पे विवियन ये बात बोल रहे थे कि चाहत मेरे लिए नैरेटिव सेट कर रही है कि मैं बदतमीज़ हूँ, अगर मैं बदतमीज़ हूँ तो फिर मैं सभी के लिए बदतमीज़ हूँ, किसी एक के लिए तो बदतमीज़ हो नहीं सकता। तो चाहत ये नैरेटिव सेट कर रही है। तो आज आ, मुझे ऐसा फील हुआ है कि चाहत के लिए ये नैरेटिव घर में सेट किया गया है कि चाहत अनहाइजीनिक है, क्योंकि विवियन इस पे बात करता नजर आया, ईशा, एलिस और अविनाश, ये चारों ने कहा है। अविनाश ने तो कहा कि भाई मैं तो जीता जागता हूँ, सामने खड़ा हूँ, मैंने देखा है कि वो चाहत ही थी जो बहुत अनहाइजीनिक थी, वो वॉशरूम में गई थी और फिर जो आप सबने सुना ही होगा कि अविनाश ने क्या बोला। अब हो सकता है भाई चाहत वैसी हो या फिर नहीं भी हो सकता है, हम तो वहाँ देख नहीं रहे हैं, लेकिन हाँ हमें ये नज़र आया कि उसके जो काले कपड़े थे चाहत ने वॉशरूम एरिया में रखा हुआ था, बाथरूम एरिया में, और वहाँ पे विवियन आते हैं, विवियन कहते हैं कि भाई साफ़ सफाई करो। अच्छा, विवियन का एक चीज़ है, मैं ये देखती हूँ कि विवियन काम करता है, है ना, वो किचन में भी काम कर रहा होता है, वो साफ़ सफाइयों में भी लगा होता है, तो विवियन काम करता है, उसको काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज़ हमें ज़्यादा नज़र आती है। वहाँ पे चाहत ने कहा कि नहीं, मेरी जब मर्जी होगी तब मैं हटाऊंगी। तो इस तरीके की सारी चीज़ें हुई। वहाँ पे बिग बॉस को लगा कि ये अच्छा मौका है, चलो पूरे घर को इकट्ठा करते हैं और थोड़ी बात की जाए। बिग बॉस ने कहा कि विवियन आप ही बता दीजिए यहाँ का सबसे अनहाइजीनिक बंदा कौन सा है। सिंपल सी बात थी, अभी थोड़ी ही देर पहले चाहत लड़ रही थी कि मैं सफाई नहीं करूंगी, मैं अपने कपड़ों को जब मर्जी आएगा तब धोऊंगी। विवियन ने कह दिया कि चाहत है, तो बिग बॉस को लगा कि चलो भाई एक चाहत को चांस दे के देखते हैं कि घर में जो लोग हैं चाहत के अगेंस्ट, क्या वो उसके अगेंस्ट जाएँगे तो घर में एक नया ड्रामा क्रिएट हो सकता है और वो ड्रामा क्रिएट हुआ भी है, जो कि आप सबने देखा। तो चाहत को ही वो शरारती बच्चे को ही मॉनिटर बना दिया गया, ऐसा बिग बॉस ने खुद ही कहा और फिर मॉनिटर बना देते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली और चाहत उसके बाद से जिस तरह से ड्यूटी असाइन कर रही थी वो सब कुछ हमें देखने को मिला। वहाँ विवियन को तीन टाइम का आ, मतलब लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर, इन तीनों को के बर्तन धोने को विवियन को मिला है। वॉशरूम का काम केवी को मिला है और अविनाश को मिला है। तो दो जगह पे अविनाश थे और बाकी इन लोगों ने अपने में शिफ्ट कर लिया। अब मैं पूरे डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि आप सबने देखा ही होगा एपिसोड में। तो ये वाली सारी चीज़ नजर आई। अच्छा, केवी का भी एक ग्रुप है, आप सबको ये भी पता है। केवी के बारे में बात करना मैं कैसे भूल गई। केवी का भी अपना एक ग्रुप है जहाँ पे चुम, श्रुतिका, शिल्पा और केवी हैं। अच्छा, वो ग्रुप भी टूटता हुआ नजर आया क्योंकि शिल्पा जी की बात, जब शिल्पा जी ने श्रुतिका को रोका था जब वो सलमान सर से बात कर रही थी, वहाँ पे उन्होंने कहा था कि श्रुतिका थोड़ा रुक जा, उनको भी बोलने दे। ये बात श्रुतिका को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी क्योंकि श्रुतिका को ऐसा लगता है कि जब मैं बोल रही हूँ तो मुझे पता है कि मैं क्या बोल रही हूँ और मुझे पता है कि कब बोलना है, कैसे करना है, तो वहाँ मुझे कोई रोके नहीं। और श्रुतिका इस बात से बहुत नाराज़ थी और तो उसके बाद से वो बात नहीं कर रही थी किसी से। और केवी भी बहुत डिस्टर्ब थे कि भाई ये कौन सा अपना ग्रुप है जहाँ पे मैं हर्ट हो रहा हूँ कि अगर तुम तीन मेरे अपने हो तो तुम तीनों की वजह से मैं हर्ट भी हो सकता हूँ और तुम तीनों की वजह से मैं थोड़े अच्छे जोन में भी जा सकता हूँ। तो वहाँ पे श्रुतिका की वजह से केवी हर्ट हो रहे थे। चुम बड़ी ट्राई कर रही थी कि श्रुतिका जाके तू केवी से बात कर ले, और फिर हालांकि इन लोगों की बात बात हुई। एक अच्छा सा बॉन्ड मुझे केवी और श्रुतिका के बीच में देखने को मिलता है जहाँ पे फन भी होता है, दोनों मज़े भी कर रहे होते हैं, एंटरटेनिंग होता है कुल मिला के। जब आप केवी और श्रुतिका को देखो ना तो वो पार्ट थोड़ा एंटरटेनिंग होता है और वो अच्छा लग रहा होता है। और केवी थोड़े मस्ती करने वाले मूड में हमेशा रहता है, तो मुझे वो चीज़ भी उसकी सही लगती है। वो हर टाइम गुस्से में नहीं रहता कि मैं अभी गुस्से में हूँ, मैं थोड़े एटीट्यूड में हूँ, वो ये वाली चीज़ें थोड़ी कम करता है। अच्छा, एक चीज़ और हमने देखी जब वो अविनाश आता है और वो कहता है कि भाई मेरी कॉफ़ी जो मैंने चुराई थी वो कॉफ़ी मेरी किसी और ने रख ली, तो वहाँ पे केवी का वन लाइनर आता है, अच्छा चोर के घर में चोरी हो गई। तो ये चीज़ भी थोड़ी देखने वाली थी। वैसे केवी के वन लाइनर तो आज बिग बॉस भी मार रहे थे कि भाई केवी आपके वन लाइनर्स कमाल के हैं। तो ये वाली चीज़ें हमें देखने को मिली हैं आज के एपिसोड में। बाकी जब ड्यूटी असाइन हुई है फिर जो रात का जो माहौल था, जिस तरीके से ये लोग काम नहीं कर रहे थे, इन लोगों का क्लियर था भाई कि चाहते हमें परेशान किया है, हम चाहत को परेशान करेंगे। विवियन के साथ चाहत की बनती नहीं है, वो हम डे वन से देख रहे हैं।
अविनाश और चाहत में बीच में थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो भी गई थी, लेकिन अब वापस से वो पानी वाले इंसिडेंट्स के बाद से इनके बीच में थोड़ी खटास तो है ही। और अविनाश ने क्लियर कहा कि भाई ये पानी वाला बदला तो मैं लेके रहूँगा और वही वो बदला ले रहा था। तो मुझे उसमें मैं ये नहीं कहूँगी कि वो गलत था। ऑब्वियसली बात है कि जब तुम उसके साथ बुरा करोगे तो वो भी तुम्हारे साथ बुरा करेगा ही करेगा। लेकिन आज जो अविनाश का जोन था वो मुझे काफ़ी सही लगा, वो एंटरटेनिंग था। तुम गंदी हो, तुम गंदी हो, वो जिस तरीके से कर रहा था वो मुझे एंटरटेनिंग लगा, वो मुझे सही लगा। अविनाश चीखे चिल्लाए नहीं, इस वाले जोन में अगर रहे तो वो काफ़ी सरकाइज्म वाला जो जोन होता है तो वो काफ़ी सही रहेगा। आज चाहत को कई बार वैसे रोना भी आया। आ, तो ये वाली सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। कल के एपिसोड में हम देखेंगे जहाँ पर रजत बहुत गुस्से में आया कि भाई घर की एक भी लड़की परेशान नहीं होनी चाहिए। और मुझे वो चीज़ बड़ी सही लगी है कि चलो यार लड़कियों के लिए कंसर्न है रजत को कि घर में एक भी लड़की परेशान नहीं होनी चाहिए। तुम लोग को अगर काम करने के लिए उसने आ, कहा है तो तुम अपना काम समय से करो। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें हमें नज़र आई हैं। वहीं नहीं, आज के एपिसोड में तो नहीं दिखाया है ना, ईशा एलिस के बीच की फ़ाइट, वो शायद कल दिखाएँगे। तो ये भी चीज़ें भी हमें देखने को मिलेंगी जहाँ पे ईशा और एलिस के बीच में फ़ाइट होगी, इनकी अनबन होगी और ये सारी चीज़ें। तो चलिए, ये ही रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। आज के एपिसोड में ज़्यादा दम मुझे नज़र नहीं आया और ठीक ही था अच्छा ही था। मैं ये नहीं कहूँगी कि बुरा था, लेकिन हाँ ज़्यादा मज़ा नहीं आया आज के एपिसोड में। मतलब फाइट्स वाइट्स नहीं थी। सिंपल सा बिग बॉस भी ट्राई कर रहे थे कि कुछ तो करते हैं, कुछ तो करते हैं तो इसलिए उन्होंने चाहत को बना दिया कि भैया अब तुम आके घर संभालो। और जब चाहत को ड्यूटी मिली है तो चाहत के अगेंस्ट जो चार लोग खड़े हैं वो तो अगेंस्ट रहेंगे ही रहेंगे। बाकी सारे घर वाले मिलजुल के काम कर रहे थे। तो ये वाली चीज़ भी हमें देखने को मिली। कल केवी और विवियन के बीच में भी एक लड़ाई होगी और वो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या केवी फ्रंट फुट पे आता है, क्योंकि विवियन ने तो क्लियर कह दिया है भाई कि देख मैं तेरी बात नहीं सुनने वाला हूँ। तो मुझे लगता है अगर के विवियन क्लियर है अपने थॉट्स में, विवियन अगर अपफ्रंट होके बोल दे रहा है तो केवी तुम्हें भी अपफ्रंट होके बोल देना चाहिए। तुम किस बात को लेकर के बैठे हुए हो और तुम्हें कौन सी दोस्ती याद आ रही है? अगर विवियन नहीं उस बात को रख रहा है तो तुम भी उस बात को भूलो। और वाकई में जो बिग बॉस चाहते हैं कि केवी वर्सेस विवियन ये शो बने तो हमें भी देखने में काफ़ी मज़ा आएगा। ये बात तो बड़ी क्लियर हो गई है। शहजादा बिल्कुल डिसअपियर हो चुका है क्योंकि नायरा के साथ थोड़ी उसकी बॉन्डिंग बन रही थी और नायरा के जाने के बाद से अभी शहजादा के पास कोई भी नहीं है और वो बिल्कुल ही गायब हो चुका है। बग्गा जी बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। सारा मतलब अभी तो फ़िलहाल ये जेल में ही है, लेकिन वैसे भी इनका कंटेंट कुछ भी नहीं है। तो ये कुछ लोग हैं जो बिल्कुल ही डिसअपियर हो चुके हैं शो से। ये नज़र ही नहीं आते कि शो में है है भी या नहीं है। चुम भी नज़र तो नहीं ही आ रही होती है। हाँ आज थोड़ा बहुत नज़र आई जब वो श्रुतिका को मना रही थी कि श्रुतिका तू जाके केवी से बात कर ले। और केवी भी ये कह रहा था कि ये लड़की बहुत हार्ड वर्किंग है, ये कंटिन्यू काम करते रहना चाहती है, फ्री नहीं बैठना चाहती है। तो ये वाली चीज़ भी हमें चुम की नज़र आई केवी जब बोल रहा था। वहीं श्रुति शिल्पा जी पूछती हैं चुम से कि चुम मैं एक बात तेरे से पूछती हूँ, तो ये बताइए यहाँ पे पूरे घर में तेरे को सबसे ज़्यादा पसंद कौन है? तो वहाँ पे मुझे लगता है कि एक एंगल बनाने की कोशिश ये घर वाले मिलके कर रहे हैं, घर वाले नहीं मैं कहूँगी श्रुतिका और शिल्पा जी कर रहे हैं, जहाँ पे चुम चुम और केवी हो। हालांकि मुझे नहीं नज़र आता है कि चुम और केवी के बीच में कुछ, लेकिन पता नहीं कैसे ये बनाने की कोशिश कर रहे हैं, या तो घर में के अंदर कुछ तो पक रहा होगा तभी ये इस मैटर पे बात करते हैं। तो वहाँ पे चुम कहती है कि भाई श्रुतिका, वहाँ पे शिल्पा जी का रहता है कि अच्छा श्रुतिका। तो ये वाली सारी चीज़ें हुई हैं घर के अंदर। बाकी आप लिखिएगा आपको क्या है कहना। मैं मिलती हूँ कल के एपिसोड में। कल रजत वर्सेस अविनाश वाली जो फाइट होगी, ऊपर से केवी वर्सेस विवियन जो होगा वो देखने में काफ़ी मज़ा आएगा, अगर वाकई में वो अपफ्रंट होके दोनों सामने आते हैं तब, वरना बैक सीट अगर ले ली इन दोनों ने तो फिर तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।